हेलो गाइस, तो ये हमारे LIMIT switch है। तो देख सकते हो कैसे हमारी मशीन जो है रिवर्स से फॉरवर्ड हो गई। तो इस LIMIT switch का वर्क होता है कि ये हमारे जो है एन और एन से कॉन्टैक्ट इसमें होते हैं। जो ऊपर वाला कॉन्टैक्ट होता है वो हमारा जो है एन ओ पॉइंट होता है, ठीक है गाइस, और जो हमारा निचला पॉइंट है वो हमारा एन सी पॉइंट होता है। तो इनके जो है एन और एन सी के जो है पॉइंट की मदद से हम जो है इस LIMIT switch के द्वारा किसी भी मशीन को जो है हम रिवर्स से फॉरवर्ड और फॉरवर्ड से रिवर्स जो है चला सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ये LIMIT switch जो है कि बहुत से कंडीशन में ख़राब भी हो जाते हैं, तो उनको ठीक करने के लिए आपने क्या करना है, कोई कोई होता है कि वो नॉर्मली ठीक हो जाता है, जैसे कि उसको आप स्प्रे करोगे मोबिल वगैरह डाल के या ऑयल से तो वो ठीक हो जाएगा। कुछ क्या होता है कि अंदर से वह ख़राब हो जाते हैं, तो जैसे कि अंदर से कुछ चीज़ टूट जाती है, ये गरारी जो है फ्री हो जाती है, ये इसको जो है टिक करके जो है अंदर की तरफ एन और एन सी पे जो है कन्वर्ट नहीं कर रही होती है। तो उस चीज़ को जो है कि आप खुद भी ठीक कर सकते हो। स्क्रू की मदद से आपने हल्के से इसके ऊपर वाला पार्ट्स खोल देना है, फिर उसके बाद में आपने ये फ्रंट के तीन स्क्रू खोलने हैं और इसको जो है एक साइड पे कर देना है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो जो इसके अंदर ये जो प्लास्टिक का लगा हुआ है और प्लास्टिक के अंदर से जो है ऊपर का पॉइंट गया हुआ था जिसको हम घुमाते हैं, तो वो अंदर जो जो है प्लास्टिक के अंदर से ये पूरा पॉइंट घूमते जा रहा है। इसी वजह से जो ये जो है इसको प्रेस नहीं कर रहा है, प्रेस नहीं हो रहा है तो वो जो है लॉक होकर एन और एन सी पे जो है चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है गाइस। तो आप क्या कर सकते हो, या तो आपको अगर ये पार्ट्स मिलता है तो इसको चेंज कर सकते हो, नहीं तो आपने क्या करना है कि ये जो उसके ऊपर वाला हिस्सा है जो ये इसका पूरा भी चेंज हो सकता है। जैसे कि आपके पास में कोई ख़राब LIMIT switch पड़ा हुआ है, बेस्ट है वो आपका, तो आपने जो है उसके ऊपर से ये छोटा सा पॉइंट जो है एक निकाल लेना है और उस पॉइंट को जो है आपने इसके ऊपर लगा देना है। बिल्कुल आपने ये देख सकते हो ये पॉइंट है, इसी को जब ये प्रेस होता है घूमता है तो हमारा LIMIT switch जो है काम करता है रिवर्स से फॉरवर्ड में, ठीक है गाइस। तो ये चीज़ आप जो है इसमें नई लगा सकते हो और आपका LIMIT switch बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करने लगेगा। चाहे तो आप इसको नया ले सकते हो मार्केट से, नहीं तो आपके पास कोई भी पुराना LIMIT switch होता है तो आप इसको संभाल के रखें ताकि आप उसकी कोई भी एसेसरी अपने किसी भी काम में ले सकें और आपका जो है फजूल खर्चा ना हो। I hope कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ।